हेलो दोस्तो वेलकम बैक मैं येटूब चैनल अजाद लाइब इस्टाइल 2.0 में आपका स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वालीबूड की फेमेस एक्टर दिच्छा पठानी के लाइफ इस्टाइल और बायोग्राफी के बारे में तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो दिच्छा पठानी का रियन नाम दिच्छा पठानी है इनका जन्म 13 जून सन 1992 में बरेली उत्तपरदेस इंडिया में हुआ था और दोस्तो जो 2022 की साब से ये 30 साल की हैं तो दोस्तो ये प्रोफेशन से एक एक्टर और मोडल हैं और दोस्तो दिच्छा पठानी की हाइड की बात करें तो ये पाथ फूर साथ इंच है ये लगभग 51 किलो की हैं और दोस्तो दिच्छा पठानी ने अपनी कॉलेज की पढ़ाई अमने टी अनवर्सिटी से पूरी की थी और दोस्तो बात करें इनकी करियर की तो इन्होंने अपनी करियर की सुरुआद 2015 में तेलगू फिल्म लोफर से की थी और इन्होंने अपने बॉलिवुड की करियर की सुरुआद 2016 में यमियस धोनीदा अंटोल्ड स्टोरी से की थी दोस्तो दिच्छा पठानी अपनी पहली बॉलिवूर्ड मूवी से सभी का दिल जीत लिया और दोस्तो दिच्छा पठानी ने कई बॉलिवूर्ड मूवी में काम की है जैसे की बागी 2, भारत, बागी 3, राधे तो दोस्तो कमेंड में जावी बताना ये आपको कैसी लगती है और दोस्तो बात करें दिच्छा पतानी के बाइफरेंड के बारे में दिच्छा पतानी का बाइफरेंड टाइगर स्रॉफ है जो की मसूर बॉलिवूड के अक्टर है और दोस्तो बात करें इनकी फैमिली की तो इनके पिता का नाम जगदीज सिंग पतानी है और दोस्तो इनके माता का नाम पदमा पतानी है और दोस्तों इनके बहन का नाम खुस्पू पठानी है और दोस्तों इनके भाई का नाम सुरियांस पठानी है और बात करें इनका सेलरी और नेट वर्थ के बारे में तो दोस्तो दिछा पठानी पर मूबी को करने के लिए 6-8 करोड रुपे चार्ज करती है यहीं बात करें इनकी नेट वर्थ की तो 2022 के इसाब से इनकी नेट वर्थ 75 करोड इंडियन रुपीस है तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लागा कमेंड में जरूर बताना तो दोस्तो प्लीज यहां को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक बाई बाई दोस्तो